उस वक्त कप्तान रुहुत सर्मा गुस्से में आग बबूला हो उठे और सरयाम गालियां देनी लगे जब एमपायर विरेंद ने चाती की नो बोल को फेर बॉल दे डाली हर किसी की धड़कने साथवे आश मान पर थी क्योंकि इस बार रुहुत सर्मा इसे हलके में नहीं लेने वाले थे और आगी हुआ भी ठीक वैसा ही रुहुद सर्मा एम्पायर विरेंद के पास पहुंचे और कुछ ऐसा घमसान कर डाला जिसके बाद एम्पायर विरेंद की सांसे हलक पर अटक चुकी थी जी हाँ दोस्तूं इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान का ये बैंगलोर मैच जहां पर रुहुद सर्मा ने टीम इंडिया का भार संभाला और रिंकू के साथ मिलकर एतिहासिक पार्टनर्शिप जमाई लेकिन सुरुवात में ही एमपायर विरेंद रुहुद सर्मा के साथ कड़क नजर आ रहे थे रुहुद सर्मा ने पहले भी उन्हें वार्न किया था पर जब स्नोबॉल को विरेंद ने फेयर बॉल दे डाली तब रुहुद सर्मा गुस्से में अपना आपाखो बैटे थे वैसे आप को क्या लगता है क्या रूहुत सर्मा का गुस्सा जायस था कॉमेंट जरूर कीजेगा तैंक्स और वाचिंग